यह संयोग नहीं है कि लैटिन शब्द डिजिट का अर्थ होता है अंगूठे या पैर की उंगलियों के साथ साथ एक संख्या। जब मनुष्यों को पहली बार एक तरीका चाहिए था कि
उदाहरण के लिए वे जितने अस्त्र रखते थे।
उन्होंने इसे अपने शरीर के हिस्सों का उपयोग करके किया, मुख्य रूप से अपनी उंगलियों का। हम बिना जाने हर दिन संख्याओं का उपयोग करते हैं, जो मानव जाति को हज़ारों वर्षों की आवश्यकता और अनिवार्यता की आवश्यकता थी, ताकि हम इसे स्वीकार कर सकें। रास्ते में हमने भिन्न संख्याओं को ट्रैक करने, वर्गीकरण करने और विवरण देने में मदद करने के लिए एक संख्या प्रणाली भी विकसित की। आपके द्वारा पहले गिनाए जाने वाले संख्याओं को आमतौर पर गिनती संख्याएँ कहा जाता है, लेकिन उनके लिए सही गणितीय शब्द प्राकृतिक संख्याएँ हैं। प्राकृतिक संख्याएँ चीज़ों की गणना के लिए उपयोग की जाती है और इसलिए इस संख्या समूह में नकारात्मक या शून्य नहीं होते। प्राकृतिक संख्याएँ अन्य संख्या समूहों की नींव होती हैं। गणित में न का प्रतीक इस संख्या समूह को प्रतिष्ठित करने के लिए उपयोग किया जाता है। आपको कभी कभी इसे एन वन के रूप में लिखा हुआ दिख सकता है, जो एक ही बात है और यह संकेत करता है कि संख्याएँ एक से शुरू होती हैं। अलमारी नवाज़ पूर्णांक हैं कि हमारे समय इस प्रतीक द्वारा दर्शाते हैं। पूर्ण संख्याएँ संख्या zero के जोड़ के साथ प्राकृतिक संख्याएँ हैं। सदियों से शून्य की कल्पना कुछ भी नहीं के रूप में चल रही है, जैसा कि एक प्रतीक का उपयोग एक प्लेस होल्डर के रूप में करने की प्रथा है। उदाहरण के लिए तीन के बीच अंतर बताने के लिए थंटीस या तीन नाइन थाउज़ेंड। हालाँकि यह केवल भारत में छह पचास ईस्वी के आसपास था कि एक खगोल नामक Brahmagupta ने पहली बार शून्य को अपने अधिकार में एक अलग संख्या के रूप में मान्यता दी और शून्य और ऋणात्मक के साथ गणना के नियम बनाए, जो आधुनिक गणित की नींव बनाते हैं। प्रतिदिन जीवन में संख्याएँ मानों के लिए उपयोग की जाती हैं जो मानकीकृत होते हैं, जैसे वस्तुओं की मात्राएँ। उम्र 16 साल, नहीं सोलह सात साल। एक पॉइंट नाइन साइकिल के बजाय एक साइकिल और ऊंचाई जैसी मापें और वज़न या लेबल। मैं अपनी फुटबॉल टीम में तेरह नंबर की जर्सी पहनता हूँ और मैं बत्तीस नंबर वाले घर में रहता हूँ। शून्य को समझने से हमारे अगले समूह के लिए रास्ता खुला, जिसमें पूर्णांक शामिल हैं, जो पूर्ण संख्याओं और ऋणात्मक संख्याओं को शामिल करते हैं। वे जो नहीं हैं, वह एक भिन्न या दशमलव हैं। के डिज़ाइन से लिए जेड का उपयोग करते हैं। पूर्णांकों का उपयोग चीज़ों जैसे तापमान, ऊंचाई और गहराई मापने के लिए किया जा सकता है। सभी का आवश्यकता होती है सकारात्मक गणना संख्याओं की, शून्य और नकारात्मक गणना संख्याओं की। तो भिन्न और दशमलव के बारे में क्या? ये हमारे अगले स्तर के संख्याओं में है, यानी परिमेय संख्याएँ, जिसमें प्राकृतिक संख्याएँ, पूर्ण संख्याएँ और पूर्णांक साथ में भिन्न और दशमलव भी शामिल हैं। समानुपाती संख्याएँ वह संख्याएँ होती हैं जिन्हें एक सरल भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है, अर्थात अनुपात के रूप में। और औपचारिक रूप से हम कहेंगे कि एक परिमेय संख्या वह संख्या है जो PQ के रूप में हो सकती है, जहाँ P और Q पूर्णांक हैं और Q शून्य के बराबर नहीं है। सभी भिन्न इस रूप में होते हैं, इसलिए भिन्न परिमेय संख्याएँ होती हैं। पूर्णांकों को हम एक का हर को देकर भिन्न के रूप में लिख सकते हैं, इसलिए कोई भी पूर्णांक एक परिमेय संख्या है। दो का बराबर होता है दो ऊपर एक, तीन का बराबर होता है तीन ऊपर एक, और zero बराबर zero बाटा विंट समाप्त होने वाले दशमलव या दशमलव के साथ नंबर। इसे लिखकर एक भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है, जिस तरह आप इसे कहते हैं। दो पच्चीस को दो विंशति पाँच सौभाग्य के रूप में जाना जाता है। फिर भिन्न उत्पन्न करने के लिए जोड़ते हैं। 200 से 100 प्लस 25 से 100 बराबर होता है 225 सौवां। गैर समाप्त दशमलव और उन संख्याओं के साथ जिनके दशमलव समाप्त नहीं होते हैं, अगर ये दशमलव बार बार दोहरा रहे हैं और वे बीजगणितीय विधियों का उपयोग करके एक भिन्न के रूप में भी लिखे जा सकते हैं। इसलिए एक पुनरावर्ती दशमलव संख्या भी एक तर्कसंगत संख्या है। तीसरा 0.3 पुनरावर्ती है। इसका अर्थ है कि हम अनंत संख्या में तीन जोड़ सकते हैं। सातवें का एक ब्लॉक 0.14285714285 का होता है, जो खुद को अनंत बार दोहराता है। और सतहत्तर सौ भागों को शून्य बिंदु एक दो आठ तीन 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 कहा जाता है। तीन अपार संख्या में खुद को दोहराता है। तर्कसंगत संख्याएँ हमारे दैनिक जीवन में उपयोग होने वाली संख्याएँ हैं। तर्कसंगत संख्या के लिए गणितीय प्रतीक क्यू है। यदि हमारे पास परिमेय संख्याएँ हैं तो अपरिमेय संख्याएँ होनी चाहिए। ये संख्याएँ समाप्त नहीं होती और बार बार नहीं होती। इसका अर्थ है कि उनके पास दशमलव नंबरों का एक बार बार दोहराने वाला पैटर्न नहीं होता और वे हमेशा के लिए चलते रहते हैं। एक अपरिमेय संख्या को एक सरल भिन्न के रूप में नहीं लिखा जा सकता। ऐसी वास्तविक संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है। संयुक्त रूप से तर्कसंगत और अतर्कसंगत संख्याएँ वास्तविक संख्याओं का समुदाय बनाती हैं। गणित में हम प्रतीक आर का प्रयोग करते हैं इसे प्रस्तुत करने के लिए। हर वास्तविक संख्या को संख्या रेखा पर एक अद्वितीय बिंदु द्वारा दिखाया जा सकता है। इसका अर्थ है कि संख्या रेखा पर हर बिंदु एक अद्वितीय वास्तविक संख्या दिखाता है। अब आईसीएन परिमेय और अपरिमेय संख्याओं के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए।